नमस्कार सर, मेरा नाम Amit Kumar, certified nutrition therapist from Lincoln University. आज जिस टॉपिक पे मैं वीडियो बना रहा हूँ वो है बर्न, जल जाना, मतलब आग से जल जाना, गर्म पानी से स्किन जल जाना। तो उसके लिए आपको क्या करना है, अगर मान लीजिए गर्म पानी से आपका स्किन जल रहा है तो आपको तुरंत उसी वक्त जो करना है वो है एलोवेरा जेल आप लगा सकते हैं वहाँ पर, या आलू का पेस्ट बना के आप लगा सकते हैं। आलू का पेस्ट बना लिया और वहाँ पर लगा दीजिए जहाँ पर जल गया है। अगर आग से जल गया, अगर गर्म पानी से जल गया तो आप लगा सकते हैं वहाँ पर। तो लगाने से आपका जलन विद इन पाँच मिनट के अंदर ही 90 परसेंट कम हो जाएगा। अगर घाव आ गया, मान लीजिए घाव आने का अगर कम जला है तो इसमें आलू का और एलोवेरा पेस्ट, मतलब सिर्फ एलोवेरा पेस्ट अगर लगाएंगे तब भी चलेगा, तो पाँच सात मिनट के अंदर ही वो जलन ख़त्म हो जाएगा और घाव नहीं होगा। आलू का पेस्ट भी लगाएंगे तो भी वो जलन ख़त्म हो जाएगा। अगर थोड़ा ज़्यादा जल गया है तो वहाँ पर अगर घाव हो जाएगा तो आप मैरीगोल्ड या गेंदे गेंदा जो फूल होता है उसका पेस्ट बना के वहाँ पर लगा सकते हैं आप, तो धीरे धीरे घाव सूख जाएगा। और अगर गेंदा का फूल नहीं मिला तो आप नीम पत्ता का भी पेस्ट बना के लगा सकते हैं, तो बहुत ही आसानी से वो जहाँ पर जल गया है वो धीरे धीरे ठीक हो जाएगा। अब कुछ प्रश्न है जो प्रश्न को लेते हैं, चलिए। नमस्ते सर, मेरा एज थर्टी इयर्स है और मेरे लेग पे आधी या I means heal पे पेन होता है, चलने में प्रॉब्लम होता है, तो इसका सल्यूशन चाहिए उनको। तो इसका सल्यूशन बहुत ही आसान है, मैं दिखा देता हूँ। ये है hot water immersion. Hot immersion hot water immersion करना पड़ेगा। 42 डिग्री सेल्सियस में गर्म पानी होना चाहिए। एक बड़ा बकेट में पानी ले लीजिए, घुटने से नीचे तक पानी होना चाहिए, 42 डिग्री सेल्सियस पानी होना चाहिए। कम से कम 30 मिनट्स तक इस हॉट वाटर थेरापी आपको करना पड़ेगा। घुटने से नीचे तक पानी होना चाहिए। 30 मिनट्स तक आपको पैर को डाल के रखना पड़ेगा उस गर्म पानी में। अगर आपका मान लीजिए वाटर थर्मोमीटर नहीं है तो आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आप जितना सह सकते हैं उस उससे थोड़ा ज़्यादा गर्म रहेगा पानी, और पानी में आधा घंटा तक आप डाल के रखिए डेली सोने से पहले, तो आपका धीरे धीरे वो प्रॉब्लम जो हील में जो दर्द है वो धीरे धीरे चला जाएगा। सर मेरा और एक प्रॉब्लम है, मेरा बीपी फोर्टी बाई नाइन्टी थ्री है नॉर्मल, तो हंड्रेड ट्वेंटी बाई एट्टी होना चाहिए, पर मेरा बहुत ज़्यादा है, इसके कोई सल्यूशन बताइए। देखिए, अगर nine forty by ninety three है आपका बीपी और आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है तो आपका बीपी आपके लिए सही है, क्योंकि बीपी हर बंदे का अलग अलग होता है। जैसे हाइट हर इंसान का एक जैसा नहीं होता है, किसी का हाइट ज़्यादा होता है, किसी का हाइट कम होता है, किसी का ठीक ठाक होता है। तो हाइट जैसा किसी का सेम नहीं होता है, बीपी भी सबका सेम नहीं होता है। अगर आपको कोई डिस्कम्फर्ट नहीं है तो इसी बीपी आपका नॉर्मल बीपी माना जाएगा, और अगर डिस्कम्फर्ट है तो ये मान लीजिए अगर अगर थर्टी बाई नाइन्टी रहता तो भी आपका हाई बीपी माना जाएगा। तो आप मान लीजिए मा, मैं मान लेता हूँ कि आपका हाई बीपी है, आपका डिस्कम्फर्ट है, तो इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, आप अर्जुन का छाल लीजिए one inch by one inch, दो कप पानी में उबाल के एक कप करिए और छान के पी लीजिए सुबह खाली पेट। ये एक महीने तक करिए, आपका बीपी नॉर्मल आ जाएगा, ठीक है। और अगर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है और भी दो चार प्रॉब्लम है तो शायद ना भी आ सके, तो इसीलिए आपको कांटेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। डायरेक्ट आपको मेरे से बात करना पड़ेगा, ठीक है। नमस्कार सर, मेरी पत्नी को कमर में दर्द है, एक साल ठीक नहीं हो रहा, तो आप एक काम कर सकते हैं, और इसमें मैं एक चीज़ बताता हूँ, इसमें आपको सात दिन के अंदर ही आपको फ़ायदा देखने को मिल जाएगा। आपको तिल का तेल लेना है पचास एम एल, उसमें एक चम्मच सौंठ डालना है, उसमें एक चम्मच अजवाइन डालना है, दो तेज़पत्ता लेना है और छः लहसुन का कली लेना है। सबको मिला के उबालना है, तब तक उबालना है जब तक लहसुन का कलर ब्राउन ना हो जाए। फिर उसी तेल से आपको अच्छे से कमर में मालिश करना है। तो ये एक हफ्ता तक करना है, डेली दिन में दो बार करना है, कभी भी कर, कर सकते हैं। ये करने से ही एक हफ्ते के अंदर ही आपको फ़ायदा देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, PCOD के बारे में बताइए। देखिए PCOD के बारे में मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना के रखा हूँ, इसी चैनल पे है, इस चैनल पे आप जाके एक बार देख लीजिए, विजिट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है leg joint pain solution. Leg में अगर Joint pain है तो आप ये कर सकते हैं, सुबह खाली पेट एक चम्मच हरतकी और एक चम्मच बेड़ा और किसी भी आयुर्वेदिक सेंटर पे मिल जाएगा। एक कप गर्म पानी में दोनों को मिला के पी लीजिए और DIP डाइट करते रहिए, धीरे धीरे ठीक हो जाएगा। Is asthma can cure? Please make video on asthma. Yes, asthma cure होता है, बहुत ही आसानी से क्योर होता है और मैं इसके बारे में वीडियो बनाऊंगा, आप जुड़े रहिए। रेस्त्रा ऑयल क्या होता है? रेस्ता ऑयल पता नहीं, मुझे भी पता नहीं रेस्ता ऑयल क्या होता है, लेकिन कैस्टर ऑयल है, मैं जो बोलता हूँ वो है castor oil, C A S T O R, castor oil. तो कैस्टर ऑयल आर एन का तेल होता है। आर एन का तेल आ, किसी भी आयुर्वेदिक सेंटर पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इतना महंगा है फ्रूट, कैसे कोई मिडिल क्लास पीपल मेंटेन This diet plan. देखिए, महंगा तो है, ये तो मानना पड़ेगा, लेकिन आपका हेल्थ के लिए इतना तो महंगा नहीं है, ठीक है। क्योंकि लोग एलोपैथी में कितना पैसा गवा देता है आपका हेल्थ ठीक करने में। इससे अच्छा कुछ खान पान में थोड़ा सा चेंज करके अगर आपका हेल्थ सही हो सकता है तो इसमें कोई केमिकल नहीं है, कोई कुछ भी नहीं है, तो आसानी से आपका शरीर ठीक हो जाएगा। तो महंगा तो मुझे नहीं लगता, लेकिन हाँ है। तो ये कर सकते हैं आप, जो सस्ती वाला फ्रूट होता है, बहुत ही सस्ते, जैसे केला है, जैसे जो भी आपका सीजनल फ्रूट है, अमरूद है, ऐसे बहुत सारे फ्रूट हैं जो पपीता है, सस्ते में मिल जाएगा। तो ये फ्रूट आप दो तीन तरह का, का फ्रूट डेली खाइए, जितना हो सके खाइए। तो सुबह खाली पेट फ्रूट खाइए, उसके थोड़ा बहुत ही सही लेकिन खाइए। फिर आपका जो घर में जो बनता है रोटी पराठा जो भी बनता है वो खा लीजिए, लेकिन फ्रूट पहले खा लीजिए, तो इसका बेनिफिट आपको मिलेगा। अगर फुल DIP नहीं कर सकते हैं तो थोड़ा बहुत तो फ्रूट सलाद तो खा ही सकते हैं ना, तो ये तो खाना पड़ेगा। और भी अगर कुछ जानकारी चाहिए तो इस नंबर पे आप व्हाट्सएप कर सकते हैं और फ़ोन भी कर सकते हैं। फ़ोन करके आप अपना कंसल्ट ले सकते हैं, लेके आप अपना बीमारी को घर में बैठ के ही ठीक करवा सकते हैं। ये वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिए, और कुछ प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में जाके प्रश्न करिए। मैं अगला वीडियो में उस प्रश्न का जवाब देने का पूरा कोशिश करूँगा। धन्यवाद।